नारियल को संस्कृत में श्रीफल कहते हैं और श्री का मतलब होता है लक्ष्मी। किसी भी धार्मिक और शुभ कार्यों में नारियल का होना आवश्यक माना जाता है, क्योंकि हिंदू मान्यताओं के अनुसार पूजा पाठ में नारियल रखने से सभी कार्य सिद्ध होते हैं। माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती है और सदा ही घर में धन धान्य भरा रहता है। माना जाता है घर में हमेशा जल से भरा हुआ नारियल यानी पानी वाला नारियल रखना चाहिए, इससे घर में धन की मुश्किलें नहीं आती और वास्तु दोष भी दूर होता है। नारियल बलि के रूप में प्रयोग होता है, क्या आपको पता है? देखिए, नारियल का आकार बिल्कुल मानव खोपड़ी के तरह होता है और इसीलिए नारियल फोड़ने का विधान है और ऐसा फोड़ा जाता है पूजा पाठ में कि एक बार में ही फूटे, यानी एक तरह से ये बलि है जो जीवन की तमाम जो परेशानियाँ हैं, जो जीवन में दुर्योग है कुंडली के, वो समाप्त हो जाए, आपके जीवन में किसी भी तरह का कोई भी बला टल जाए। नारियल सख्त आवरण से ढका होता है जिससे यह अंदर से निर्मल और पवित्र होता है और माना जाता है कि नारियल के सफ़ेद और जल वाले स्थान पर चंद्रमा का वास होता है। चंद्रमा जो मन का ग्रह है और किसी भी कार्य में सफलता के लिए मन का शांत होना जरूरी है। वैसे तो वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में किसी जलीय जीव या जलयुक्त वस्तु को रखने से वास्तु दोष दूर होता है, इसीलिए नारियल को रखा जाता है क्योंकि नारियल के शिखा में सकारात्मक ऊर्जा का भंडार होता है और किसी भी शुभ कार्य में कलश के ऊपर नारियल रखना आवश्यक माना गया है। अगर नारियल के ऊपर चंदन केसर रोली मिलाकर तिलक लगाएँ तो मन शांत रहता है। चलिए आज जानते हैं कि नारियल के अंदर अगर आपको उसके अंदर बीज मिल जाए, वैसे तो बीज हर नारियल में होता है छोटा सा, लेकिन अगर बड़ा बीज मिल जाए इसका मतलब क्या होता है? आप किसी पूजा पाठ में नारियल चढ़ाते हैं और ऐसा आपके साथ हो जाता है, आपने पूजा करके नारियल रखा है, उसमें से पेड़ निकल आते हैं, तब इसका मतलब क्या है? कभी-कभी क्या होता है, जब आप आपके घर में आप पूजा पाठ में नारियल यूज़ करते हैं और जब फोड़ते हैं तो अंदर से देखते हैं नारियल तोड़ने के बाद एक छोटा सा गोल नरम स्पंजी सा आपको फल दिख जाता है, तो आप दुविधा में होते हैं क्या करें। ये नारियल का जो फूल है तब बनता है जब नारियल झाड़ी से गिरता है और महीनों के बाद उसके अंदर पानी स्पंज में बदल जाता है और नए पौधे अंकुरित होती है। तो जब ऐसा आपको नारियल मिल जाए तो इसका मतलब है जल्द ही आपके घर में कोई नया मेहमान आएगा और ये बहुत शुभ होता है, ये धन लक्ष्मी को आकर्षित करता है। लेकिन नारियल अगर सड़ा निकल जाए, पूजा कर रहे हैं, आपने पूजा में चढ़ाया है, तो इसका मतलब है आपकी पूजा स्वीकार हो चुकी है, आपने जो भगवान से मन्नत मांगी है वो पूरी होने वाली है। और अगर सिंपल तरीके से नारियल अच्छा ही निकले तो प्रसाद के रूप में सबको बांट कर खाइए।
वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपनों से शेयर कीजिए और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।